आया हूं पूरा। कुछ बोलना है? बोलिए, आप लोग पूछिए, कोई पूछना है तो।
जो एक्स में एक्स में आप जो ट्वीट किए हैं वीडियो के बारे में बताइए सर।
देखिए, मैं, मैं आज जब दोपहर को मैंने एक वीडियो देखा कि नवीन बाबू भाषण देते हैं और उनका जो हाथ है Pandian पूरा कंट्रोल करते हैं दो दो बार। देखिए, नवीन बाबू व्यक्ति नहीं है। कभी-कभी मैं देखता हूं नवीन बाबू जो बार-बार ट्वीट करते हैं वो भूल जाते हैं कि वो व्यक्ति नहीं है। कम से कम आज भी वो उड़ीसा का मुख्यमंत्री है। He is a institution. Orissa का साढ़े चार करोड़ लोगों का जो अहंकार है ये मुख्यमंत्री का साथ जोड़ा रहते हैं। अगर मुख्यमंत्री का हाथ कोई एक रिटायर्ड अधिकारी ऐसे कब्जा कर सकते हैं, फिर दाहिने ले जाओ बायां ले जाओ, ये जो उन्होंने दो तीन बार वीडियो में किया, आप लोगों ने वीडियो में देखा, ये बहुत दुख की बात है। ये कोई नवीन बाबू इसको क्लैरिफाई दे, इससे कोई मतलब नहीं होते हैं। नवीन बाबू भूल चुका है कि वो उड़ीसा का मुख्यमंत्री है, वो Pandian का मुख्यमंत्री नहीं है, ये उड़ीसा का मुख्यमंत्री है। साढ़े चार करोड़ उड़िया लोगों का स्वाभिमान उनका साथ में है। अगर भारत का और कोई प्रदेश का मुख्यमंत्री को उनका पीए पीएस ऐसा हालत करते थे तो चीफ सेक्रेटरी तुरंत फाइल ले आते थे कि आज ही उनको सस्पेंड कीजिए। ऐसे नहीं चलता है। Chief minister is a chief minister, बहुत बड़ा इंस्टीट्यूशन होते हैं। क्या आज कल्पना कर सकते हैं कि हमारे कोई मुख्यमंत्री मंच में होगा, हमारा हाथ जो भी है, हेल्थ इशू सबका होता है, कोई बड़ा बात नहीं है, जैसे है ऐसे ही आप ठीक है, आपका कुछ होगा जो भी है, पर नवीन बा-, बाबू को ऐसे ही हमारा पसंद है, छुपाना क्या जरूरत है। और छुपाया भी जेंटली नहीं, ऐसे पकड़ के आगे करो पीछे करो दो दो बार। और उनका आंखों भी आप देखो, जैसे एसपीजी खड़ा होते हैं ना, आप Pandian का आंखों देखो। मैंने आज दो वीडियो मिलाया, प्रधानमंत्री जी और राष्ट्रपति महोदया या कोई भी बड़ा व्यक्ति का साथ जो एसपीजी होते हैं ना, आंखों हिला हिला के, और ऐसे नवीन बाबू को देखते हैं, भाई इधर जाओ तो मैं करूंगा, उधर जाओ तो मैं करूंगा। और एक बार मैं बोलता हूं, ये ट्वीट नवीन बाबू किया है, इसका क्या गारंटी है? कोई गारंटी ले सकता है? ये ट्वीट भी Pandian करवा दिया होगा। मैं तो आज सुना हूं पहला बार कि डिजिटल सिग्नेचर भी Pandian का साथ है।
नवीन बाबू फाइल भी नहीं देखते। तो ये दुख का बात है। बीजेडी का लोगों को संज्ञान में लेना चाहिए कि मेरा मुख्यमंत्री को कितना आप अपमान करें। डेली बेसिस में उनका इंसाल हो रहा है, डेली बेसिस में उनका अपमान हो रहा है, उड़ीसा का स्वाभिमान का ऊपर डेली अटैक हो रहा है, ये ठीक नहीं है। मैं इसलिए Pandian को ही रिक्वेस्ट करूंगा, भाई कम से कम आप जाइए, आपका ऊपर लोग नाराज है, यहां तक आप उड़ीसा को लेके मत जाइए। आप कोई बीजेडी का मंच में मंत्री नहीं होते, कोई विधायक नहीं होते, कोई सांसद नहीं होते, ये क्या चल रहा है? कोई दूसरा स्टेट में है ऐसा भारत का? राजस्थान में जाइए, मध्य प्रदेश जाइए, आप बाकी छोड़ दीजिए, इंडिया गठबंधन का स्टेट में भी जाइए, कर्नाटक में जाइए, सिद्धारमैया का कोई हाथ पकड़ के रखते हैं ऐसे? तो इसीलिए मैं नवीन बाबू को रिक्वेस्ट करूंगा कि बहुत हो चुका है, एक तारीख चुनाव है, उसका पहले आप Pandian को छुट्टी कर दीजिए। कम से कम सरकार तो नहीं बसेगा, लेकिन फिर भी कोई अपोजिशन में भी बैठने के लिए आपको कुछ सीटें मिलेगा।
तो क्या लगता है आपको मुख्यमंत्री का जो पद है Odisha में, Odisha की गरिमा को ठेस पहुंचा रहा है?
कंप्लीटली कॉम्प्रोमाइज्ड है। आज जो मैंने वीडियो देखा, ये क्लाइमैक्स है, इसका ऊपर और क्या हो सकता है? पूरा ऐसे हाथ जैसे मशीन कब्जा कर लेते हैं, ऐसे हाथ को कब्जा करते हैं, बार बार बायना बायां तरफ फेंक देते हैं, फिर नवीन बाबू हाथ उठाते हैं, फिर वो फेंक देते हैं। मतलब नवीन बाबू का मन था कि हाथ वो पोजीशन में रखने का, लेकिन Pandian अलाउ नहीं करते हैं। मतलब एक मुख्यमंत्री का अधिकार भी नहीं है कि उनका हाथ कौन सा जगह में प्लेस होगा, कौन सा जगह में रहेगा, वो भी Pandian निर्णय करते हैं और पूरा जनता का सामने ये करते हैं। उड़ीसा का अहंकार के लिए, स्वाभिमान के लिए उससे दुख का बात कुछ नहीं हो सकता। मैं आज बहुत दुखी हूँ, एक दुख भरा मन लेके उड़ीसा से मैं जा रहा हूँ। उड़ीसा का मुख्यमंत्री का वो वीडियो दिल दुखा देते हैं, बहुत दिल दुखा दिया है आज।
बीजेडी नेताओं ने आपका ऊपर भी आरोप लगाया कि आप सुने होंगे जोकर बोल के जैसे।
सर रेमा
देखिए, मैं जोकर होने में क्या प्रॉब्लम है? हम तो छोटे हैं, महाप्रभु जगन्नाथ बड़े हैं। मैं जो भी बने, मुझको जो भी बोले आप बोल दीजिए ना, लेकिन महाप्रभु का रत्न भंडार का चाबी हमें दे दीजिए। हम क्या है, आप मैं ये दुनिया में आया हूं, दुनिया में से जाना भी पड़ेगा। हमको जो नाम से बोला है हमारा क्या फर्क पड़ता है? हमारे लिए राष्ट्र बड़ा है, हमारे लिए महाप्रभु बड़ा है। आप मुझे जोकर बोलिए, 420 बोलिए, जो बोलना है बोलिए, लेकिन महाप्रभु का चाबी निकाल के दीजिए।
सर मुख्यमंत्री के सैनिक के तौर पर काम करते हैं करके Pandian जी कहते
ये सैनिक है, कमांडर इन चीफ होते हैं। सैनिक कैसे होते हैं? मेरा पास मेरा सिक्योरिटी खड़ा है, इनको सैनिक बोलते हैं। हमारा सैनिक हमारा नजदीक भी नहीं आते हैं, ये सैनिक होते हैं, इसको कमांडर इन चीफ बोलते हैं। आज वो वीडियो देखने का बाद किसी का मन में संदेह नहीं होना चाहिए कि नवीन बाबू हस्ताक्षर भी नहीं करते हैं। आप राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट में पिटीशन लगाइए, सारे हस्ताक्षर डिजिटली होते हैं और ये डिजिटल सिग्नेचर Pandian यूज करते हैं। मेरा तो निवेदन होगा, हमारा जब सरकार होगा एक बार जांच भी कर ले कि चार पाँच महीना एक साल में जितना सिग्नेचर हुआ है, क्या नवीन बाबू का संज्ञान में हुआ है या सीएम का सिग्नेचर Pandian ने मिसयूज किया है।
आप आप आपकी डिमांड करें मेडिकल रिपोर्ट डिस्क्लोज करने के लिए।
इसका भी एक इंक्वायरी होना चाहिए। देखिए, आज का बात और क्या मेडिकल रिपोर्ट चाहिए? काल तक तो मैं मेडिकल रिपोर्ट मांग रहा था, आज का बात कोई मेडिकल रिपोर्ट का जरूरत है? आज, आज जो वीडियो निकाले, आज वीडियो तो फाइनल क्लाइमैक्स था।
तभी लोगों को तो पता चल जाएगा, दूध का दूध पानी का पानी होगा।
आ, देखिए, मैं तो जो भी बोलता हूं, हमारा तो नवीन बाबू से कुछ नहीं है, हमारा प्रॉब्लम तो नवीन बाबू से है ही नहीं। हमारा प्रॉब्लम है Pandian से कि भाई आप क्यों सरकार चलाते हो। उड़िया लोग हैं, मंत्री है, चीफ सेक्रेटरी है, डीजीपी है, सरकार उनको चलाने दो, कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं। तो इसीलिए मेरा मानना है Pandian ने Odisha का साथ अन्याय किया है। Odisha भारतवर्ष का सबसे बड़ा प्रोस्पेक्टिव स्टेट है। ये स्टेट का कल्याण, इस स्टेट का विकास बीजेपी का धर्म होगा। सरकार बनने वाला है सौ संख्या पार करते हुए। और आपको याद होगा, मैं तीन महीना का पहले जब ये कार्यालय में आया था, मैं बोला था कि शपथ ग्रहण समारोह में आऊंगा। तब आप लोग मुझको पूछ रहे थे कि कोalition होगा, अलायंस होगा। मैं इशारा देके गया था कि शपथ ग्रहण समारोह में आऊंगा। दस तारीख अगर सब बुलाता है, दस तारीख दोबारा आऊंगा शपथ ग्रहण समारोह में।
सर आप एस्ट्रोलॉजर है, आप एस्ट्रोलॉजर है।
एस्ट्रोलॉजर नहीं है, लोगों का पल्स। 1996 ने मैंने इससे मैंने चुनाव लड़ना शुरू किया। Odisha में जब पहले सभा में आया था, धीमा सा मैंने वेव देखा था। आज मयूरभंज, भद्रक, जगत सिंहपुरा में मैंने सुनामी देख के आया हूं।
शुरुआत हुआ था छोटे वेव से, लेकिन आज मैं सुनामी देख के आया हूँ। छत्तीसगढ़ में मैंने ऐसा ही देखा था, शुरुआत हुआ था छोटे लहर से, लेकिन चुनाव का अंत तक ये सुनामी बन गया था। उड़ीसा में सुनामी होने वाला है। उड़ीसा का लोग बहुत ही चिंतित है कि हमारा उड़ीसा कहाँ जा रहा है। उड़ीसा का लोग कभी भी Pandian का सामने आत्मसमर्पण नहीं करेगा। ये बहुत बड़ा इतिहास है उड़ीसा का, स्वाभिमान अहंकार का उड़ीसा का बहुत बड़ा इतिहास है। ये चुनाव में उड़िया लोग प्रूफ कर देगा कि हम लोग स्वाभिमानी है। नवीन बाबू को थोड़ा प्यार करते थे, लेकिन प्यार का मतलब ये नहीं है कि हम हमारा स्वाभिमान भी किसी का हाथ में हम उठा देगा, ये नहीं होता है। एक लक्ष्मण रेखा होते हैं। आज का वीडियो ने वो लक्ष्मण रेखा क्रॉस कर चुका है। बहुत बहुत धन्यवाद।
सर सर और एक लास्ट सवाल, अ, आप, अ, रेमाल का जो इम्पैक्ट आसाम में पड़ा है उसको लेकर चीफ मिनिस्टर ने यह भी कहा है कि वो सपोर्ट करेंगे।
देखिए, आ, हाँ, जब उड़ीसा में ट्रेन एक्सीडेंट हुए थे तब मैंने नवीन बाबू को फ़ोन करने का कोशिश किया था। नवीन बाबू मेरा फ़ोन में नहीं आया वो दिन, लेकिन उनका ऑफिस में मैं पत्र लिख के बोला था कि अगर उस समय मेरा चीफ सेक्रेटरी भी उड़ीसा का ऑफिसर लोगों से बात किया था कि आपका ट्रेन एक्सीडेंट का समय में अगर असम सरकार का कोई भी सहायता चाहिए हम लोग हाजिर है। उड़ीसा, असम, बंगाल, बिहार, झारखंड हम लोग ईस्टर्न इंडिया का है, बहुत बड़ा सिविलाइजेशनल रूट्स है। और उड़ीसा और असम हमारा भाषा भी लगभग 60% एक है। इसीलिए जब उड़ीसा का प्रॉब्लम होगा, असम हमेशा उड़ीसा का साथ है। और उड़ीसा का जब, असम का जब समस्या होते हैं, उड़ीसा हमारा आशा है हमेशा हमारा साथ रहेगा। लेकिन जो आज असम में हुआ है, छोटे ही हुआ है, हमारा कंट्रोल का लिमिट में है। अगर कुछ बड़े होते हैं, हमारा उसमें कोई प्रेस्टीज का बात नहीं होगा। हम नवीन बाबू को फ़ोन करके मदद मांग लूँगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज एक और एक बात मैं बोल के जाता हूँ, ये बार बार नवीन बाबू का जो पार्टी है, काल शायद सस्मित पात्र और किसी ने बुलाया कि असम का उधार बहुत है, हमारा उधार कम है। मैं बताना चाहता हूँ, असम का उधार बहुत नहीं है। We are one of the lowest state, debt management हमारा अच्छा है, लेकिन अगर 1 लाख पोस्ट में वैकेंट रखता हूं तो उधार लेने का मेरा क्या जरूरत है। 1 लाख पोस्ट का मतलब 500 करोड़ रुपया। अगर सरकार में आप अपॉइंटमेंट ही नहीं देगा, सरकार का खर्चा अपने आप कम हो जाएगा, उधार लेने का आपको क्या जरूरत है, इकोनॉमी ही नहीं होगा। आज पूरा Pandian जो सरकार चला रहा है, ये एक बहुत नया मॉडल है, इसको जाके मैं स्टडी करूंगा कि आप सरकार में किसी को नौकरी मत दीजिए। अगर एक लाख लोगों को नौकरी नहीं देते हैं, पचास हजार करके एक व्यक्ति का सैलरी होते हैं, मतलब पाँच सौ करोड़ रुपया हर महीना आपका सेविंग हो जाते हैं, तब आपको उधार लेने का क्या जरूरत है? मैं Pandian को बोलना चाहता हूं, आप मेरा प्रदेश एकदम छोटा प्रदेश है, मेरा बजट एक लाख बीस हजार करोड़ रुपया है, उड़ीसा का साथ मैं कहीं भी कम्पीट नहीं कर सकता हूं, लेकिन मैं असम का लोगों को पेट्रोल 96 रुपीज में देता हूं, Pandian आप लोगों से 101 रुपया लेते हैं, है ना? उड़ीसा में पेट्रोल का लीटर 101 रुपया है, और बीजेपी शासित प्रदेश में, मोदी का प्रदेश में पेट्रोल का लीटर 96 रुपीज है। हर बार जर्नलिस्ट स्कूटर में तेल भरवाता है, जर्नलिस्ट लोग गाड़ी में तेल भरवाता है, Pandian को छह रुपया का आप लोग अलग टैक्स देते हैं। ये नया मॉडल है, सीखने वाला मॉडल है, मैंने आके सीखा यहां से। अगर लोगों को धोखा करके सरकार चलाना है, Pandian से सीखो। लोगों को नौकरी मत देना, सैलरी सेविंग्स हो जाएगा, उसी से सरकार चला लो। पेट्रोल डीजल का भाव यूपी से ज्यादा है, असम से ज्यादा है, दिल्ली से ज्यादा है, हरियाणा से ज्यादा है, पंजाब से ज्यादा है। अगर इकोनॉमी का बारे में कभी बीजेडी का लोग कोई डिबेट करना चाहते हैं, मुझको कल भी कोई स्टूडियो में बुला लीजिएगा, मैं दोबारा उड़ीसा में आ जाऊंगा। अगर कोई उड़ीसा का बीजेडी का कोई मंत्री हमारा साथ इकोनॉमी का बारे में डिस्कस करना चाहेगा कोई भी टीवी चैनल में, मैं दोबारा आ जाऊंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। किस लिए हमारा तो 30 तारीख को ही तो समाप्त होगा। ये कोई उड़ीसा में अच्छा इकोनॉमी नहीं चल रहा है। युवाओं को नौकरी से बाहर करके पलायन कर रहा है युवा। छत्तीसगढ़ सूरत में जाओ, खाली उड़िया लोगों को देखेगा आप, 1 लाख नौकरी खाली है। हमने एक भी पोस्ट खाली करके असम में नहीं रखा हूं। तो इसीलिए हमें इकोनॉमी चलाने के लिए जो करना होता है करना पड़ता है। लेकिन मैं एक बात बोल के जाता हूं, असम और उड़ीसा को कभी कंपेयर मत कीजिए। 30 साल हमने अल्फा से झेला हूं। लास्ट 3 डिकेड्स में असम में 42,000 लोगों का सिविलियन का किलिंग हुआ है एक्सट्रीमिस्ट का हाथों में। 42,000 people has been killed by extremist. मैं वो प्रदेश में आया हूं, लेकिन मोदी जी का गारंटी से, मोदी जी का कारण आज आसाम थोड़ा विकास का रास्ता में है, उड़ीसा में सीखूंगा, उड़ीसा से सीखने वाला चीज़ है वो भी सीखूंगा। मैं धर्मेंद्र भाई को बोल रहा हूँ अभी उड़ीसा से क्या-क्या सीखने का है, तो वो भी सीखूंगा, लेकिन Pandian से मुझे कुछ सीखना नहीं है। मैं, मेरा जो सीखना है उड़िया, उड़ीसा का सिविलाइजेशन से सीखना है, उड़ीसा का जनता से सीखना है, मुझको कोई Pandian से सीखना नहीं है। और आप लोगों को मैं खुला ऑफर दे के गया हूँ, अगर उड़ीसा का इकोनॉमी का बारे में Pandian भी रेडी होते हैं, मेरा कोई ईगो नहीं है कि सीएम Pandian से डिबेट करेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आ जाऊंगा। जीडीपी, डेप्ट जीडीपी रेशियो क्या होता है, टैक्स जीडीपी रेशियो क्या होते हैं, डेफिसिट बजट क्या होते हैं, सरप्लस बजट क्या होते हैं, जो भी चाहिए, जो भी विषय चाहिए, कोई भी एक टीवी चैनल में Pandian जी को बुलाइए, मैं बैठ लूंगा। मेरा कोई ईगो नहीं है, मेरा कोई अहंकार नहीं है। 45 मिनट्स में बैठ लूंगा, फिर मैं उनको पूछूंगा कि जो स्टेट को आप नेग्लेक्ट कर रहा है वो स्टेट छियानबे रुपया पेट्रोल एक लीटर दे रहा है, आप 101 रुपया दे रहा है। वो स्टेट में एक भी पोस्ट खाली नहीं है, आप 1 लाख पोस्ट खाली करके रखा है। तो इसीलिए आप लोगों का कोई ये चैलेंज लेके जाइए, ये दो दो मिनट का वीडियो बना के क्या फायदा है? कोई फायदा है? कुछ तो फायदा नहीं है। उनको भी बुलाइए, मैं भी आ जाऊंगा। और मैं तो ये नहीं बोल रहा हूं मेरा कोई अधिकारी को भेजूंगा, कोई मंत्री को भेजूंगा, मेरा कोई ईगो नहीं है, मैं ही खुद आ जाऊंगा। अगर नवीन निवास भी जाना है मैं उधर भी चला जाऊंगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, सर आखिर सवाल है, आप बहुत बार आ चुके हैं निर्वाचन प्रचार के लिए, आपको क्या महसूस हो रहा है?
100 पार।
तो आपको क्या महसूस हो रहा है कि Odisha में अभी तक बीजेपी सरकार में आने के लिए अभी
दिल्ली में 400 पार, उड़ीसा में 100 पार। और आप देख लीजिए, 4 तारीख बात करेगा आगे जाके।
भारत माता की।
ଚାଲ।